नमस्कार दोस्तों, Aao Sikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लाई हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे बनाने के लिए मैंने 22 फंदे डाले हैं। तो ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से तो दो फंदों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे। अब हमें अभी इस फंदे को गिराना नहीं है, उनको अपनी ओर करना है। फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक उल्टा फंदा, तो दो फंदे से हमने दो फंदे बना लिए। अब उन दूसरी ओर करेंगे और फिर नेक्स्ट दो फंदे लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे। अभी हमें फंदे गिराने नहीं हैं, उनको अपनी ओर करेंगे। फिर इन्हीं दोनों फंदों में से एक उल्टा फंदा बना लेंगे। तो दो से हमने दो फंदे बना लिए। उन दूसरी ओर करेंगे, नेक्स्ट दो फंदे लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे और इन्हीं दोनों फंदों से एक उल्टा फंदा उन दूसरी ओर करेंगे, नेक्स्ट दो फंदे लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे और इन्हीं दोनों फंदों से एक उल्टा फंदा। तो हमें दो दो फंदों को लेते जाना है और एक बार उनसे सीधा और फिर उन्हीं दोनों फंदों से एक बार उल्टा बनाना है। दो फंदों को एक साथ लेना है और एक बार सीधा और एक बार उल्टा बनाना है। तो हमारे जितने फंदे थे वापस उतने ही फंदे हो जाएंगे। दो फंदों से दो फंदे बन जा रहे हैं तो जितने फंदे हमारे पास थे वापस उतने ही फंदे हो जाएंगे। तो हमने फर्स्ट लाइन कंप्लीट कर लिया है। अब ये हमारा सेकेंड रो है और रॉन्ग साइड, तो सभी फंदे हम उल्टे बुन लेंगे।
रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टा बुनते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो हमने एक रंग के ऊन से दो लाइन कंप्लीट कर लिया। अब हमारा दूस अब हम दूसरे रंग का ऊन लेंगे और पहला फंदा सीधा बुन लेंगे। अब नेक्स्ट दो फंदे लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे, फिर उन अपनी ओर करेंगे और इन्हीं दोनों फंदों से एक उल्टा फंदा उन दूसरी ओर करेंगे। नेक्स्ट दो फंदे लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा, फिर उन अपनी ओर करेंगे और इन्हीं दोनों फंदों से एक उल्टा फंदा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने एक सीधा और एक उल्टा बनाया था, लेकिन दूसरे रंग के से बनाते समय हमने हम ये दो, एक इस डिजाइन में से और एक इस डिजाइन में से लेंगे। हमको उसी डिजाइन के ऊपर डिजाइन नहीं बनाना है, बल्कि उसके बगल में बनाना है। तो हम एक इस डिजाइन में से एक फंदा लेंगे और एक पिछले डिजाइन में से लेंगे। तो दोनों को देखिए, ये हमने एक, एक फंदा इसमें से इसमें डिजाइन बनाते समय बुन लिया है, एक फंदा बचा है, तो ये फंदा और नेक्स्ट डिजाइन का एक फंदा लेंगे और दोनों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे, यानी डिजाइन एक फंदा आगे बढ़ जाएगा। देखिए ये एक डिजाइन है और ये दूसरा डिजाइन, तो दोनों में से एक एक फंदा हमें लेना है और फिर एक ही रो का ये डिजाइन है। दो फंदों को लेना है, बैक लूप से एक सीधा फंदा, फिर उन अपनी ओर करके इन्हीं दोनों फंदों से एक उल्टा फंदा बनाना है। दो फंदों को लेना है, बैक लूप से एक सीधा फंदा और इन्हीं दोनों फंदों से वापस एक उल्टा फंदा बनाना है। तो डिज़ाइन बहुत ही आसान है और एक ही रो का डिज़ाइन है। एक रंग के ऊन से दो लाइन बनाने के बाद अगला दो लाइन दूसरे रंग के ऊन से बनाया जा रहा है।
बस हमें ये ध्यान देना है कि दूसरे रंग के ऊन से बनाते समय डिज़ाइन एक फंदा आगे बढ़ जाएगा। और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बना लिए जाएंगे। रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। अब दूसरे रंग के ऊन से बनाते समय अब की डिज़ाइन पहले दूसरे फंदे में ही बन जाएगा। पिछली बार हमने देखिए पहला फंदा सीधा बुना था और दूसरे और तीसरे फंदे में डिज़ाइन बनाया था, लेकिन अब हम जब दूसरी बार डिज़ाइन बना रहे हैं तो पहले दूसरे फंदे में ही बन जाएगा। एक बार पहले दूसरे फंदे में, दूसरी बार दूसरे कलर से दूसरे तीसरे फंदे में। और बनाना वही है, दो फंदों को एक साथ लेना है, बैक लूप से एक सीधा फंदा, फिर उन अपनी ओर करना है और इन्हीं दोनों फंदों से एक उल्टा फंदा। तो डिज़ाइन बहुत ही आसान है, आसान है और इसे बिगनर्स भी आराम से बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और रॉन्ग साइड से ऐसा। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। तो यदि आपको अच्छा लगा है तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल, मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।